अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी की लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो लोग अभी सऊदी अरब में एंट्री करने वाले हैं या सऊदी अरब में अभी रह रहे हैं, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से दो तीन नए रूल्स लागू किए गए हैं जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना चाहिए। यहाँ पर आपको क्या कितना टाइम तक जेल हो सकता है, कितना आपको जुर्माना देना पड़ सकता है, इसके साथ कुछ नए रूल्स हैं जो अभी रमजान को लेकर, तो सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। आप जरूर वीडियो पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, सबसे पहले रूल्स के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप सऊदी अरब में किसी भी सरकारी प्राइवेट जगह में काम करते हो और वहां पर अगर आप रिश्वत लेते हुए पकड़े जाते हो, आपके ऊपर आरोप साबित हो जाता है, तो कोर्ट की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से तीन साल की कैद और एक लाख रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा। आगे हम आपको बता दें कि अगर आप कहीं भी किसी भी जगह सऊदी अरब के अंदर मानव तस्करी काम करते हो, दोषी ठहराए जाने पर आपको तीन साल की जेल, इसके साथ यहाँ पर कहा गया है कि तीस हजार रियाल का जुर्माना भी लगाया जाएगा। दोस्तों, अगर आप अनैतिक तरीके से किसी को छूते हो, मतलब यह है कि अगर आप गलत तरीके से अभद्र काम करते हो, किसी को लालच देते हो, किसी भी सरकारी कर्मचारी को, इसके साथ अगर आप किसी को बदनाम करने की कोशिश करते हो तो आपको यहाँ पर पाँच साल की जेल हो सकती है। ये सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया है। और हम आपको बता दें कि यहाँ पर एक इथोपिया का बारह साल का जेल हो चुका है, तो ऐसे में आप कोई भी ऐसी गलती ना करें। दोस्तों, अगर आप सऊदी अरब में एंट्री करने वाले हो, अजनबी हो, तो सऊदी के तवक्कलना आवेदन की तरफ से एक नई अपडेट दी गई है और अभी एप्लीकेशन को अपडेट किया गया है। कहा गया है कि अगर आप सऊदी अरब में आते हो तो वहां पर क्या है कि कुछ लोगों को दिक्कत होती है, ऐसे में आपको फ़ोन किया जा सकता है। और इसके अलावा हम आपको बता दें कि आप जो है रजिस्ट्रेशन करें, क्योंकि काफ़ी लोग चिकित्सा बीमा नहीं लाते हैं। आपको बीमा लाना चाहिए और अपना रजिस्ट्रेशन तवक्कलना में भी करना चाहिए और बाकी सेवाओं का भी लाभ लेना चाहिए। दोस्तों, अगली अपडेट भी जुर्माना को लेकर है। अगर आप सऊदी अरब में रहते हो तो ऐसी कोई भी गलती ना करें, क्योंकि सऊदी अरब में अगर कोई भी यहाँ पर बंदूक का उपयोग करता है तो उसके लिए एक लाख रियाल बताया गया है। और अगर कहीं भी आप गोला बारूद मतलब अग्नि जो यंत्र हैं उनका उपयोग करते हो तो अस्सी हजार रियाल। इसके साथ अगर आप कवक जीव को आकर्षित करते हो, मतलब किसी को मारने के लिए उसको आकर्षित करते हो, तो पचास हजार रियाल। इसके साथ बिना लाइसेंस के आप कहीं भी किसी भी जगह शिकार करने के लिए जाते हो तो आपके ऊपर दस हजार रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा। और सऊदी में अभी दो उल्लंघनकर्ता को बिना लाइसेंस के मछली पकड़ने के उल्लंघन में गिरफ्तार किया गया है। दोस्तों, अगली अपडेट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है अगर आप सऊदी अरब में रहते हो, क्योंकि ये अपडेट सऊदी के इस्लामिक मामलों के मंत्रालय की तरफ से दिया गया है। कहा गया है कि जो भी मुअज्जिन है, जो भी सऊदी अरब में मस्जिद में काम करने वाले लोग हैं, वो किसी से किसी भी तरीके का कोई भी चंदा ना लें, क्योंकि कई लोग क्या करते हैं कि चंदा लेते हैं, बोलते हैं कि आप जो है नमाज ना पढ़ें या कुछ इस तरह से जो है बोल सकते हैं। तो ऐसे में अगर कोई भी पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। और कहा गया है कि रमज़ान के दौरान सभी जगहों पर कैमरे लगाए जाएंगे, वीडियो किया जाएगा और जो वीडियो है, फोटो है वो रखा जाएगा। तो ऐसे में आप कोई भी ऐसी गलती ना करें और आखिरी के 10 दिन आपके लिए बेहद इम्पोर्टेंट है, जो लगातार आप सभी लोग गवर्नमेंट के नज़र में हो।